नमस्कार, Sanskriti IAS के ऑनलाइन लर्निंग प्रोग्राम में फिर से आप सभी का स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ हैं और अपने अपने पढ़ाई में व्यस्त भी हैं। आपकी इस पढ़ाई के क्रम को आगे बढ़ाने के लिए Sanskriti IAS ने एक प्रोग्राम शुरू किया है जिसका नाम है GS prelims based question answer discussion. और जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था, इस पूरे प्रोग्राम के दौरान अध्यापक के द्वारा उस टॉपिक से संबंधित विगत वर्षों के प्रश्नों प्लस कुछ अभ्यास प्रश्नों का आपको प्रयास कराया जाएगा कि कैसे प्रश्नों को हल किया जाता है, और उन प्रश्नों को हल करते समय टीचर के द्वारा उस टॉपिक का एक क्विक रिवीजन भी कराया जाएगा। और उस पूरे प्रोग्राम में आप लगभग एक हज़ार से ज़्यादा प्रश्नों को हल करते हुए देख पाएंगे। और जो हमारा जैसा विश्वास है कि अगर कोई इस पूरे प्रोग्राम को लगातार देखता है तो वो निश्चित ही Prelims को एग्ज़ाम को ज़्यादा बेहतर तरीके से हल कर पाएगा। आज के इस वीडियो में हम लोग अब टॉपिक प्रारंभ करेंगे। पिछले वीडियो में मैंने आपको इंट्रोडक्शन के माध्यम से बताया था कि UPSC किस प्रकार से क्वेश्चन पूछता है, और हमने देखा था कि उनको हल करने का कैसा मेथड हो सकता है Indian Economy के कॉन्टेक्स्ट में। आज हम टॉपिक की शुरुआत करेंगे। टॉपिक की शुरुआत का मतलब है किसी एक टॉपिक विशेष से संबंधित क्वेश्चन शुरू करेंगे और उन क्वेश्चंस को देखेंगे कैसे हल किया जाता है। तो लास्ट क्लास में हमने ये देखा था कि UPSC जो क्वेश्चन पूछता है वो किस टॉपिक पर कितना वेटेज दिया है उसने। मैंने पूरा एक डायग्राम के माध्यम से पिछले वीडियो में बताया था, जिन्होंने नहीं देखा वो उसे ज़रूर देख लें एक बार, उससे आपको Prelims का एक अच्छा एनालिसिस मिल जाएगा। उसमें से एक टॉपिक आज हम लेंगे जिसका नाम है मुद्रा एवं बैंकिंग, मनी एंड बैंकिंग। अर्थात मुद्रा एवं बैंकिंग से संबंधित UPSC ने विगत वर्षों में जो क्वेश्चंस पूछे हैं उनको हम हल करेंगे, देखेंगे कैसे उनको हल करना चाहिए था ताकि नेगेटिव मार्किंग होने के चांस कम से कम हो, अर्थात आप कॉन्फिडेंस से आंसर दे पाएँ। और साथ साथ उससे संबंधित जो टॉपिक आएंगे उनका एक क्विक रिवीजन भी कर लेंगे। तो मैं ऐसा समझता हूँ कि जो विद्यार्थी अपना सिलेबस पूरा कर चुके हैं, जो प्रारंभिक परीक्षा देने वाले हैं या जल्द ही 2020-21 में प्रारंभिक परीक्षा में बैठने वाले हैं, उन विद्यार्थियों के लिए ना केवल एक टॉपिक का क्विक रिवीजन हो जाएगा बल्कि साथ साथ प्रश्नों को हल करने के द्वारा उनका आत्मविश्वास भी बढ़ेगा कि वो Prelims एग्ज़ाम पास कर सकते हैं। और आप सभी लोग जानते हैं कि ये एक बड़ी और मुख्य बाधा है कि प्रारंभिक परीक्षा में ही क्वालिफाई नहीं हो पाती है। तो प्रारंभ करते हैं हम लोग। <clears throat> देखिए, ये मुद्रा एवं बैंकिंग में UPSC ने कब कब क्वेश्चन कितने कितने पूछे ये मैंने प्रीवियस वीडियो में भी दिखाया था। हालांकि उस वीडियो में हमने पूरी Indian Economy को एनालिसिस किया था। आज हम उसमें से केवल मुद्रा एवं बैंकिंग की बात कर रहे हैं।
मुद्रा एवं बैंकिंग से संबंधित हम देख सकते हैं कि 2010 से 2019 तक UPSC ने प्रत्येक वर्ष क्वेश्चन पूछे हैं। कभी वो तीन भी रहे हैं तो कभी सात क्वेश्चन भी पूछे गए हैं, लेकिन कोई भी वर्ष पिछले 10 सालों में ऐसा नहीं रहा है कि UPSC ने क्वेश्चन इस टॉपिक से ना पूछा हो। इसको देखने से एक बात समझ में आती है कि ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी अगर मान लेते हैं कि UPSC एवरेज 20 क्वेश्चन Economy के पूछ रहा है तो एवरेज 4 से 5 क्वेश्चन वो केवल और केवल मुद्रा एवं बैंकिंग से पूछ रहा है। और ये बात भी आप सब लोग सहमत होंगे कि ये करंट में भी बहुत न्यूज़ में रहने वाला टॉपिक है। बैंकिंग से रिलेटेड कुछ ना कुछ न्यूज़ में आता रहता है, कभी एनपीए के बारे में, कभी आरबीआई की कोई कार्य प्रणाली, कभी आरबीआई के द्वारा कुछ उपाय किए गए हों अर्थव्यवस्था से संबंधित, तो कुछ ना कुछ टॉपिक को लेकर के न्यूज़ में रहता है ये। इसीलिए यहाँ से करंट Economy के क्वेश्चंस बनने के चांस भी ज़्यादा रहते हैं। अब चूंकि विगत वर्षों में इससे क्वेश्चन पूछे गए तो भविष्य में भी पूछे जा सकते हैं, चांस बहुत ज़्यादा बनते हैं, ट्रेंड ये कहता है देख करके। तो क्यों ना इस टॉपिक पर आपकी पकड़ होनी चाहिए। तो टॉपिक का तो आप लोगों ने पढ़ाई अपने कोचिंग के दौरान या अपने सेल्फ स्टडी के दौरान कर लिया होगा, लेकिन मैं ये मान के चलता हूँ यदि उसके प्रश्नों को हल करें और प्रश्नों को हल करते समय उस टॉपिक का एक क्विक रिकैप कर लें तो शायद और ज़्यादा कॉन्फिडेंस बढ़ पाएगा। तो देखें ज़रा, <clears throat> मुद्रा एवं बैंकिंग इस टॉपिक में हम लगभग 50 क्वेश्चन हल करेंगे, यानी विगत वर्षों के क्वेश्चन और साथ साथ कुछ अभ्यास प्रश्न, उनको मिलाकर लगभग हम 50 प्रश्नों का अभ्यास केवल एक टॉपिक पर करेंगे। और इसी दौरान इसी तरीके से हम आगे चलते जाएं तो हम करीब 200 से 250 क्वेश्चन पूरे Economy से संबंधित हल करेंगे, जिसमें विगत वर्ष और अभ्यास प्रश्न शामिल होंगे। और अगर मैं पूरे प्रोग्राम की बात करूं तो सभी विषयों को मिलाकर के 1000 से ज़्यादा प्रश्नों पर अभ्यास Sanskriti IAS के इस प्रोग्राम में कराया जाएगा। और मेरा ये मानना है कि यदि कोई विद्यार्थी उस पूरे प्रोग्राम को लगातार देखता, उसमें शामिल होता है, तो निश्चित ही उसकी प्रारंभिक परीक्षा पर पकड़ अच्छी हो जाएगी, मजबूत हो जाएगी, क्योंकि उसके साथ साथ वो क्वेश्चन तो हल कर ही रहा है, जल्दी ही उसका एक क्विक रिकैप हो रहा है, टॉपिक का रिवीजन होता जा रहा है। लेकिन एक बात पर यहाँ पर सतर्कता बरतनी होगी आप सभी को कि इस प्रोग्राम को आप सुने देखें, इससे पहले आपको उस टॉपिक की नॉलेज होनी चाहिए, आपने वो टॉपिक पढ़ लिया हो, क्योंकि जिन विद्यार्थियों ने अभी सिलेबस पढ़ना प्रारंभ ही किया है उनके लिए मुश्किल रहेगा, क्योंकि ये विगत वर्ष के प्रश्न हैं, तो निश्चित रूप से इसके लिए कंटेंट की नॉलेज होना ज़रूरी है। तो प्रारंभ करते हैं। अब मुद्रा एवं बैंकिंग से संबंधित मैंने जो 50 क्वेश्चंस की बात करी, उन 50 क्वेश्चन को मैं चार पार्ट में तोड़ देता हूँ, अर्थात चार वीडियो के माध्यम से वो लगभग हम 50 क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे।
और आज के इस वीडियो में हम मुद्रा एवं बैंकिंग से संबंधित कुछ प्रश्न हल करेंगे और फिर बाकी के प्रश्नों को हम आगे के तीन भागों में देखेंगे, क्योंकि एक ही वीडियो में सभी प्रश्नों को शामिल करना बहुत मुश्किल है, बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, बहुत लेंदी क्लास हो जाएगी वो। तो हम चाहते हैं कि आपका कॉन्फिडेंस बढ़े और साथ साथ आप भी कुछ घर पे प्रयास कर पाएँ, अभ्यास करें उस पर, इसलिए हमने उसको चार पार्ट में डिवाइड कर लिया है। अब जो आज हम क्वेश्चन हल करने वाले उनको प्रारंभ करते हैं। तो देखें, पहला क्वेश्चन, <clears throat> ये क्वेश्चन है मौद्रिक नीति समिति से related, monetary policy committee. Monetary policy committee या मौद्रिक नीति समिति के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही है? अर्थात मौद्रिक नीति समिति पर क्वेश्चन है। और जैसा मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि अब मैं इन कथनों को तब तक नहीं पढ़ता जब तक इस टॉपिक के बारे में हम कुछ विचार ना कर लें। क्या है ये मौद्रिक नीति समिति? क्योंकि मैं ये मान के चल रहा हूँ कि यदि आपने कंटेंट पढ़ रखा है, यदि आपने स्टडी किया हुआ है, बेसिक नॉलेज आपने ले ली है, तो आपने ये पढ़ लिया होगा। तो पहले उसका एक क्विक रिवीजन दिमाग में आना चाहिए, क्विक विचार आने चाहिए कि मौद्रिक नीति समिति के बारे में हम क्या जानते हैं। और जितने भी विचार दिमाग में आए उनको शामिल करते हुए फिर कथन पढ़ेंगे तो कन्फ्यूजन के चांस कम हो जाएंगे, आप बेहतर तरीके से आंसर दे पाएंगे। और जो मैं हमेशा कहता हूँ कि नेगेटिव मार्किंग कम से कम हो पाएगी, क्योंकि प्रारंभिक परीक्षा क्वालिफाई ना होने का एक सबसे बड़ा कारण है कि क्वेश्चन ज़्यादा अटेम्प्ट कर लेते हैं, नेगेटिव मार्किंग के कारण बाद में वो रिजल्ट नेगेटिव हो जाता है। इसीलिए हम इन कथनों को तब तक नहीं पढ़ेंगे जब तक हम उस टॉपिक के बारे में क्विक रिवीजन ना कर लें। और मैं ये हमेशा दृढ़ विश्वास से कहूँगा, यदि आप इस मेथड को फॉलो करें तो शुरुआत में हो सकता है आपको शुरू के 50 से 60 क्वेश्चन तक आपको लगे सर टाइम लग रहा है, लेकिन टाइम लगने के साथ साथ आप ये देखेंगे एक्यूरेसी का परसेंटेज बहुत बढ़ जाएगा और बाद में आपका टाइम ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा जैसे जैसे आप अभ्यास करते जाएंगे। देखिए, ये बात तो आपको भी समझ आ रही होगी कि सरकार ने अनाउंस कर दिया है कि जो कोविड नाइन्टीन की समस्या है वो जल्दी समाप्त होने वाली नहीं है। और प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन में जल्द बताया भी है कि सरकार योजनाएं शुरू कर रही है जिससे गरीब नागरिकों की हेल्प की जाए, उनकी आवश्यकताओं को पूरा किया जाए। और नवंबर तक सरकार ने पूरा प्लान बना लिया, तो इसका मतलब ये अभी आगे लंबी प्रोसेस है, समय लगेगा। तो एक तरीका तो आप लोगों के पास है कि आप घर बैठे रहें और अपने अपने तरीके से बस केवल टॉपिक का रिवीजन करें, लेकिन मुझे लगता है कि टॉपिक के साथ साथ क्वेश्चन और क्वेश्चन के पर क्वेश्चन पर आपकी कमांड बढ़ती जाएगी। तो जब भी UPSC Prelims लेगा, जब भी, क्योंकि अभी डेट जो अनाउंस की गई है हो सकता है उसमें फिर से संशोधन हो जाए, तो जब भी UPSC Prelims लेता है, चाहे वो इस वर्ष हो या अगले वर्ष, तो आपका क्वेश्चन पर पकड़ पहले से बेहतर रहेगी। तो ये जो टॉपिक है ये मौद्रिक नीति समिति पर बात कर रहा है। सबसे पहले मौद्रिक नीति शब्द को समझ लेते हैं। <clears throat> मेरा ये मानना है कि आप लोगों ने मौद्रिक नीति जरूर पढ़ी होगी, क्योंकि जब आरबीआई के कार्य पढ़ते हैं आरबीआई के कार्यों में सबसे इंपॉर्टेंट कार्य मौद्रिक नीति की समीक्षा करना। मौद्रिक नीति किसी देश के केंद्रीय बैंक की वह नीति होती है जिसके माध्यम से वह अर्थव्यवस्था में मुद्रा की तरलता को नियंत्रित करता है। मुद्रा की तरलता को नियंत्रित करना, लिक्विडिटी को कंट्रोल करता है। और यहाँ पर वो दे, देश का केंद्रीय बैंक तरलता नियंत्रित क्यों करता है? यदि हम भारत के संदर्भ में बात करें तो ये काम आरबीआई कर रहा है। मौद्रिक नीति की समीक्षा आपको पता होगा कि प्रत्येक दो माह बाद की जाती द्विमासिक आधार पर। यद्यपि आवश्यकता पड़ने पर आरबीआई उसे बीच में भी कर सकता है, लेकिन रेगुलर बेसिस पर जो सामान्य स्थितियों में वो द्विमासिक समीक्षा करता है। तरलता को नियंत्रित करना उसका उद्देश्य है। और यहाँ पर तरलता को नियंत्रित क्यों किया जाता है, तो दो उद्देश्य यहाँ पर मुख्य हैं। एक तरफ आरबीआई मुद्रास्फीति दर पर नियंत्रण कर रहा है, मुद्रास्फीति दर पर नियंत्रण करने के लिए, और दूसरी तरफ आरबीआई तरलता को बढ़ा करके आर्थिक समृद्धि या इकोनॉमिक ग्रोथ को भी बढ़ाने का प्रयास करता है। ग्रोथ को बढ़ाना है और मुद्रास्फीति दर पर नियंत्रण करना है, अर्थात दोनों के बीच में एक सामंजस्य बना रहे, ऐसा करने के लिए आरबीआई समय समय पर मौद्रिक नीति में परिवर्तन करता है। मैंने इसको संक्षेप में बताया है, डिटेल से आप लोगों ने पढ़ रखा होगा। तो मैंने कहा कि आपको मेरा टारगेट है कि संक्षेप में एक टॉपिक का रिवीजन और फिर क्वेश्चन हल। तो आर्थिक समृद्धि और मुद्रास्फीति दर के मध्य सामंजस्य बनाए रखना या कीमतों पर नियंत्रण करना या फिर हम कहें कि Economy में आर्थिक स्थिरता लाना, ये सब मौद्रिक नीति के उद्देश्य रहते हैं। इन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए आरबीआई द्वारा मौद्रिक नीति कभी सस्ती कर दी जाती है, कभी मौद्रिक नीति को कठोर कर दिया जाता है। अर्थात सस्ती मौद्रिक नीति में आरबीआई ब्याज दरों को कम कर देता है और कठोर मौद्रिक नीति के अंतर्गत ब्याज दरों को बढ़ा देता है। आपने ये पढ़ा होगा कि मौद्रिक नीति में दो प्रकार के उपकरण होते हैं। आरबीआई दो प्रकार के उपकरणों का प्रयोग करता है। ये है वो उपकरण, एक है मात्रात्मक उपकरण, दूसरा चयनात्मक उपकरण। मात्रात्मक उपकरण के तहत केवल मुद्रा की मात्रा नियंत्रित करना उद्देश्य होता है और चयनात्मक उपकरण के तहत मुद्रा की मात्रा के साथ साथ किसी क्षेत्र विशेष में मुद्रा के प्रवाह को भी नियंत्रित किया जाता है। मात्रात्मक उपकरणों में ये सारे नाम हैं, आप लोगों ने पढ़े होंगे, मैं एक बार क्विक रिवीजन कर देता हूं इनका। एल ए एफ की फुल फॉर्म है लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, हिंदी में तरलता समायोजन सुविधा। और इस एल ए एफ के अंतर्गत आरबीआई रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट इन दोनों का प्रयोग करता है।
रेपो रेट के माध्यम से आरबीआई अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों को उधार देता है और रिवर्स रेपो रेट के माध्यम से आरबीआई अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों से जो उनके पास अतिरिक्त तरलता है उसको अवशोषित कर लेता है। फिर वीआरआर की फुल फॉर्म है वेरिएबल रिजर्व रेशियो, यानी परिवर्तनीय कोष अनुपात। और यहाँ पर आपको पता हो तो वीआरआर के इसके अंतर्गत दो अनुपात हैं, एक सीआरआर और दूसरा एसएलआर। कैश रिजर्व रेशियो और दूसरा statutory liquidity ratio. Cash reserve ratio में अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक एनडीटीएल का कुछ कैश, कुछ परसेंटेज जो भी आरबीआई निर्धारित करेगा उतना कैश वो आरबीआई के पास रिजर्व रखते हैं। और यहाँ पर एसएलआर में उनको स्वयं के पास कुछ परसेंटेज रिजर्व रखना होता है, वो भी एनडीटीएल का ही परसेंटेज होता है। सीआरआर में कैश रिजर्व रखना है, जबकि एसएलआर में गोल्ड, कैश या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ के रूप में रिजर्व रखा जा सकता है। ये दोनों आप लोगों ने पढ़ा होगा। ये भी मौद्रिक नीति का उद्देश्य है क्योंकि इनके माध्यम से भी मुद्रा की तरलता प्रभावित होगी। फिर open market operation. Open market operation में आरबीआई सरकार के प्रतिनिधि के रूप में सरकारी प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय करता है, ओपन मार्केट में क्रय विक्रय, और वो भी फिर तरलता को नियंत्रित करने में हेल्प होती है उससे भी। कैसे करेंगे वो हेल्प, अगर कोई क्वेश्चन उससे संबंधित आएगा तो और विस्तार में जाएंगे। बैंक रेट और फिर एमएसएफ रेट, इनकी चर्चा हम बाद में करेंगे, इनसे संबंधित भी क्वेश्चन है। इधर चयनात्मक उपकरण, मार्जिन सीमा निर्धारण, आरबीआई द्वारा मिनिमम मार्जिन लिमिट डिसाइड कर दी जाती है। बैंक उस मार्जिन से कम मार्जिन लिमिट नहीं रख सकते। और आपको पता होगा कि मार्जिन लिमिट बढ़ाने से बैंकों का जो जोखिम है, रिस्क है, वो कम हो जाता है, अर्थात रिस्क मैनेजमेंट में भी काम आता है। तो यदि RBI margin limit, minimum margin limit को और कम कर दे तो अर्थात बाजार में तरलता बढ़ जाएगी। फिर नैतिक दबाव और साख राशनिंग, इस नैतिक दबाव का इंग्लिश वर्ड है मोरल शोषण, अर्थात आरबीआई द्वारा नैतिक रूप से अपील की जाती है वाणिज्यिक बैंकों से कि वो अपनी जो दरें हैं, ब्याज दरें, वो मौद्रिक नीति के अनुसार ही परिवर्तित करें। साख राशनिंग भी कुछ ऐसा ही है, उसकी चर्चा हम बाद में करेंगे, फिलहाल छोड़ देते हैं। तो ये जो मैंने दिखाया आपको चार्ट, एक आपको दिमाग में क्विक रिवीजन करने के लिए दिखाया है कि मौद्रिक नीति में क्या-क्या शामिल होता है, कौन-कौन से उपकरण हैं। ध्यान रखेंगे हम यहाँ पे टॉपिक नहीं पढ़ रहे, हम क्वेश्चंस को हल करने के लिए और बेहतर ढंग से हल करने के लिए टॉपिक का एक क्विक रिवीजन कर रहे हैं। अब आपको आगे पता होगा कि मौद्रिक नीति की जो समीक्षा की जाती है उसके लिए एक समिति बनाई थी सरकार ने। आरबीआई अधिनियम 1934 में संशोधन कर दिया और संशोधन करके मौद्रिक नीति की समीक्षा के लिए एक समिति बना दी गई जिसका नाम रखा गया मौद्रिक नीति समिति।
और ये समिति क्यों बनाई गई? तो इसका पर्पस था कि मौद्रिक नीति की समीक्षा में पारदर्शिता को बढ़ावा देना, जवाबदेहता को बढ़ाना। आरबीआई के गवर्नर के पास समस्त अधिकार ना रहें, मौद्रिक नीति की समीक्षा पारदर्शी ढंग से हो और जो हम टारगेट लेके चल रहे थे कि आर्थिक समृद्धि और मुद्रास्फीति दर के मध्य सामंजस्य, उस टारगेट को पूरा किया जा सके, इसके लिए मौद्रिक नीति समिति नाम की एक निकाय बना दिया गया। इस समिति में कुल छः सदस्य होते हैं, टोटल छः मेंबर होते हैं। इन छः सदस्यों में तीन सदस्य आरबीआई द्वारा और तीन सदस्य सरकार द्वारा नामित किए जाते हैं। जो सरकार के तीन सदस्य हैं वो तीनों अर्थशास्त्री हैं, तीन इकोनॉमिस्ट हैं, कोई पॉलिटिकल पर्सन नहीं। और आरबीआई के तीन सदस्यों में एक गवर्नर, एक डिप्टी गवर्नर और साथ में एक केंद्रीय बोर्ड द्वारा नामित बैंक अधिकारी। तो मैं यहाँ पर केंद्रीय बोर्ड वर्ड लिख देता हूँ, केंद्रीय बोर्ड द्वारा नामित बैंक अधिकारी। टोटल छः सदस्य मिलकर के बन गया मौद्रिक नीति समिति। अब ये समिति प्रत्येक दो माह बाद बैठक करेगी और मौद्रिक नीति की समीक्षा करेगी, जिसमें निर्णय लिया जाएगा कि ब्याज दरों को किस प्रकार परिवर्तित किया जाए कि अर्थव्यवस्था को सुचारू ढंग से और आगे बढ़ाया जा सके और जो मैंने कहा कि राजकोषीय नीति और मौद्रिक नीति के मध्य तालमेल बनाया जा सके। ये छह सदस्य वोटिंग करेंगे, बहुमत के आधार पर यहाँ निर्णय लिया जाएगा, मेजॉरिटी के आधार पर डिसीजन होगा। यदि कभी ऐसा होता है कि वोटिंग बराबर हो जाए, यानी बराबर का मतलब समझ रहे हैं तीन तीन हो जाए, कोई तीन कहते हैं कि हमें ब्याज दरें कम करने के पक्ष में, कोई तीन सदस्य कह रहे हैं कि हम ब्याज दर बढ़ाने के पक्ष में, तो उस समय गवर्नर को, आरबीआई के जो गवर्नर है उन्हें निर्णायक मत देने का अधिकार होगा। अर्थात वो एक और वोट डालेंगे, टोटल मतों की संख्या सात हो जाएगी, सात में से फिर चार एक तरफ तीन, यानी बहुमत के आधार पर निर्णय ले लिया जाएगा। मौद्रिक नीति समिति की अध्यक्षता आरबीआई के गवर्नर ही करते हैं। गवर्नर अध्यक्षता करेंगे और उन्हें निर्णायक मत का भी अधिकार है उस स्थिति में जब मतों की संख्या बराबर हो जाए, अर्थात जब मैच टाई हो जाए तब उस समय वो निर्णायक मत दे सकते हैं। तो हम ये समझ गए एक ओवरऑल कि मौद्रिक नीति समिति क्यों बनाई गई थी, उसमें कौन से सदस्य हैं और किस प्रकार से वो काम करते हैं। और ये जो सभी सदस्य जो जो अपना मत देंगे कि हमें ब्याज दर कम करनी है, ज़्यादा करनी है, या जो भी उनको कहना है, उनके तर्क को कुछ दिनों बाद सार्वजनिक कर दिया जाएगा। अर्थात पब्लिकली उन तर्कों को कर दिया जाएगा कि इन्होंने अपना क्या तर्क दिया था और क्यों दिया था। सभी लोग ये जान पाएंगे, सरकार भी जान पाएगी कि आखिर हुआ क्या था इस बैठक में।
तो ये रही मौद्रिक नीति समिति की बात। अब हम जो क्वेश्चन देख रहे थे, एक बार उस क्वेश्चन को देखें और आप गौर करेंगे, इतना सुनने के बाद क्वेश्चन देखते ही आपको आंसर मिलने लगेगा, तो कन्फ्यूजन बहुत कम हो जाता है। तो मैंने क्या किया, पहले टॉपिक का एक दिमाग में रिवीजन किया। अब आप लोग जो बार बार हमेशा दिमाग में आएगा, आप कह सकते हैं इसमें तो सर बहुत समय लग जाएगा। ये समय इसलिए लग रहा है क्योंकि मैं बोर्ड पर समझा रहा हूँ। अगर ये क्वेश्चन हल करना होता और एग्ज़ाम दे रहे होते तो हम ये सारी बातें विचारों में लाते, इनको लिख करके किसी को समझाना नहीं होता, अर्थात समय नहीं लगता है। तो जो नेगेटिव थॉट वाले लोग हैं वो ज़रूर ध्यान दें इस बात पर। उनका कहना है सर इसमें तो बहुत ज़्यादा समय लग गया। हमेशा गौर करें, समय इसलिए लग रहा है क्योंकि हम इसको लिख करके किसी को समझा रहे हैं। आपको जब स्वयं से बात करनी होगी अपने ही विचारों में तो आपको बहुत कम समय लगेगा और मुझे लगता है जिसने पढ़ाई की हुई है उसको शायद 30-40 सेकंड में सारी बातें रिवाइज हो जाएंगी। तो एक बार क्वेश्चन को फिर से हल कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं क्वेश्चन को। अब देखें जरा क्या लिखा है कि मौद्रिक नीति समिति से संबंधित कथन। पहला कथन पढ़ते हैं, यह आरबीआई की मानक ब्याज दरों का निर्धारण करती है। बताइए, यही समिति निर्धारण करती है आरबीआई की दरों का, ब्याज दरों का? बिल्कुल ठीक है, ये समिति निर्धारण करती है, ठीक है, पहला कथन। दूसरा, यह एक बारह सदस्यीय निकाय है। अब आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है इसको। गलती क्या होती है कि सामान्यतः हम एग्जाम हॉल में इस कथन को पूरा पढ़ेंगे, पूरा देखें अब लगभग तीन लाइन में लिखा हुआ। जैसे मैंने आधा पढ़ा, बारह सदस्यीय निकाय यहीं पे कट कर दिया, ये गलत हो गया। अब उसमें आगे क्या लिखा है हम नहीं पढ़ते क्योंकि ये स्टेटमेंट गलत हुआ। ऐसा करने से टाइम बचता है और आप कॉन्फिडेंटली जवाब दे पाते हैं कि हाँ ये गलत था या सही था। और तीसरा लिखा है यह केंद्रीय वित्त मंत्री की अध्यक्षता में कार्य करता है, बिल्कुल गलत है, वित्त मंत्री तो इसमें कहीं बैठक में भाग ही नहीं लेते हैं, तो ये भी कथन गलत हो गया। अब हमारे हिसाब से आंसर होना चाहिए केवल एक। अब हम ढूंढेंगे केवल एक कहाँ है। सामान्यतः लोग क्या करते हैं, जो मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि लोग एलिमिनेशन शुरू कर देते हैं। मैंने कहा था उसमें भी एलिमिनेशन आप करें, लेकिन तब जब आपको उस टॉपिक की बहुत कम नॉलेज है या आपको बिल्कुल भी याद नहीं आ रहा है, तीन में से केवल एक ही कथन के बारे में याद आ रहा है, बाकी दोनों याद नहीं आ रहे, तब आप भले ही कोशिश करें एलिमिनेशन की, वो रिस्क है। हालांकि मैं उसके बारे में कभी सलाह नहीं दूंगा, लेकिन जब आपको टॉपिक की पूरी नॉलेज हो, अगर थोड़ा सा समय दें उसमें, तो मुझे लगता है आप कॉन्फिडेंटली बता पाएंगे इसमें ऑप्शन एक ऐसा होना चाहिए जिसमें केवल एक हो। मैथमेटिक्स की तरह पढ़ें, यूनिक आंसर है। अगर आपने मैथ्स में कोई क्वेश्चन सॉल्व किया और आंसर आपका जीरो आ रहा है तो आंसर जीरो ही आएगा, फिर चाहे किसी मेथड से सॉल्व करा जाए। इसी प्रकार यहाँ पर है, अगर आपको लगता है कि आंसर एक है तो केवल एक ही मिलना चाहिए, सारे ऑप्शन पढ़ने की जरूरत नहीं है, हमें मिलना चाहिए केवल एक, तो केवल एक इसमें लिखा हुआ है। और ये UPSC ने 2017 में पूछा था ये प्रश्न। तो देखिए क्वेश्चन हल करने के लिए मैंने क्या किया, एक तरीका वही था जो सामान्यतः सभी अपनाते हैं, वो क्या था कि पहले प्रश्न पढ़ लो, उसके नीचे तीन कथन पढ़ लो, फिर ऑप्शन भी देख लो, और फिर लगता है अरे ये थोड़ा कन्फ्यूजन हो गया, फिर से पढ़ना शुरू करते हैं। और जब दोबारा से पढ़ना शुरू करते हैं तो फिर टाइम वेस्ट होने लगता है, टाइम भी वेस्ट होता है और हमारा जो सोचने का दायरा है वो इन्हीं तीन कथनों के आसपास घूमने लगता है। हम इनसे बाहर सोच ही नहीं पाते हैं। परिणाम स्वरूप फिर कन्फ्यूजन बढ़ जाता है और लास्ट में जाके चांस होते हैं कि नेगेटिव स्कोर आ जाए। इसीलिए मेरा हमेशा यही सलाह रहेगी आपको कि मौद्रिक नीति समिति यहाँ लिखा था तो हमने उसके बारे में सोच लिया। और जो मैं बार बार कह रहा हूँ, टाइम ज़्यादा लगता नहीं है, क्योंकि मैंने अभी आपको समझाने के लिए पहले मौद्रिक नीति बताया, फिर उसके उपकरण का एक चार्ट दिखाया, फिर मौद्रिक नीति समिति बताई। आप अगर पढ़ाई कर चुके हैं और आप वास्तव में एग्जाम हॉल में ही बैठे हैं तो आप सीधा सीधा मौद्रिक नीति समिति के बारे में विचार करेंगे। समिति में छः सदस्य, बहुमत के आधार पर निर्णय, बराबर मतों में निर्णायक मत, अध्यक्षता आरबीआई के गवर्नर द्वारा। इस प्रकार जब आप क्विक रिवीजन करेंगे तो आपको ये कथन हल होते हुए नजर आएंगे। कौन सा कथन गलत है, क्यों गलत है, वो सब दिमाग में एक रिकैप होने लगता है। और यदि आपने क्लास की हुई है तो मुझे लगता है पूरी की पूरी क्लास ही रिवाइज हो जाती है, एक पिक्चर क्लास की रिवाइज होने लगती है। तो प्रश्नों को हल करने का तरीका हमेशा इसी आधार पर अपनाना चाहिए। एक बार नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, फिर और ज़्यादा शायद अच्छे से समझ में आ पाए। देखें यहाँ लिखा है, ये 2015 में आया है UPSC में, लिखा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। अब चार यहाँ पे पॉइंट है और फिर ये मौद्रिक नीति के घटक कौन से हैं। मैंने इन चारों को नहीं पढ़ा, पहले इसको शुरू किया जो क्वेश्चन का मेन हिस्सा है कि इन चारों में से कौन से मौद्रिक नीति के घटक हैं। हमने अभी एक चार्ट देखा था कि मौद्रिक नीति के घटक कौन से थे, और आपने ध्यान दिया हो तो मौद्रिक नीति के घटक जैसे repo rate, reverse repo rate, CRR, SLR, open market operation, ये सब घटक हैं मौद्रिक नीति के। ये मात्रात्मक उपकरण में थे और इधर चयनात्मक उपकरण में। अब हमसे जो पूछा है कि कौन से मौद्रिक नीति के घटक हैं, मुझे लगता है इसमें तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आनी नहीं है, आसान है। पहला बैंक रेट, बिल्कुल बैंक रेट मौद्रिक नीति का घटक है। दूसरा ओपन मार्केट ऑपरेशन, बिल्कुल ठीक है, ये भी ये भी मौद्रिक नीति का घटक है। तीसरा पब्लिक डेट, अब अगर ये घटक नहीं है तो क्यों नहीं है? क्योंकि आपने सारा सिलेबस पढ़ लिया होगा तो दिमाग में आता है कि पब्लिक डेट तो बजट में आता है। जब सरकार बजट बनाती है, बजट को सरकार संसद के सामने प्रस्तुत करती है, तो उस समय आता है कि बजट में घाटा हुआ, फिर घाटे की वजह से सरकार को ऋण लेना पड़ रहा है, तो वहाँ कहीं पब्लिक डेट का कॉन्सेप्ट आता है। और उसी में आप देखेंगे पब्लिक रेवेन्यू, ये कॉन्सेप्ट भी बजट से संबंधित है। अर्थात इन दोनों का मौद्रिक नीति से कोई संबंध नहीं है।
और दूसरे संदर्भ में भी कह सकते हैं कि लोक या पब्लिक Economy में सामान्यतः शब्द का प्रयोग सरकार के लिए किया जाता है। पब्लिक डेट या पब्लिक रेवेन्यू तो सरकार के संदर्भ में सामान्यतः शब्द का प्रयोग करते हैं। तो ये दोनों पॉइंट यहाँ पे शामिल नहीं होंगे। तो मौद्रिक नीति के घटक कौन से हैं? बैंक रेट और ओपन मार्केट ऑपरेशन। अब मेरे ख्याल से कॉन्फिडेंटली हम जवाब दे पाएंगे कि हमें ऐसा ऑप्शन मिलना चाहिए जिसमें केवल एक और दो हों। अब ढूंढ सकते हैं हम एक और दो कहाँ है, तो पहला वाला ऑप्शन नहीं है एक और दो, तो यहाँ देखें ये सी में लिखा है एक और दो। दूसरा तरीका क्या था जो मैं हमेशा कह रहा हूँ कि वो गलत तरीका है, कि पहले इस ऊपर के स्टेटमेंट को पढ़ा, फिर आपने चारों पॉइंट पढ़े, फिर नीचे ये पढ़ना शुरू किया, फिर ऑप्शन भी देख लेते हैं और फिर से शुरू से करना पड़ता है। डबल ट्रिपल टाइम इसमें कंज्यूम होता है और गलत होने के चांस ज़्यादा है। तो आप क्या करिए, जिस टॉपिक पर वो क्वेश्चन चल रहा है, टॉपिक कौन सा था इसमें, मौद्रिक नीति पर वो क्वेश्चन था, तो दिमाग में एक पहले एक मौद्रिक नीति की इमेज आ जाए कि क्या था मौद्रिक नीति। तरलता को नियंत्रित करने के लिए केंद्रीय बैंक दो महीने में समीक्षा करता है, दो उपकरण, मात्रात्मक चयनात्मक, सस्ती मौद्रिक नीति भी हो सकती है, कठोर भी हो सकती है। मात्रात्मक उपकरणों के नाम दिमाग में आ जाएं, फिर चयनात्मक उपकरण, उसके बाद आप इनको पढ़ेंगे तो आप पहला पढ़ा तो पहले पे आप हल कर देंगे, जैसे ही बैंक रेट पढ़ा बता पाएंगे ये यस हो, ये इसमें शामिल है या नहीं है। ऐसा नहीं होगा कि आपको इसे दोबारा पढ़ना पड़े। तो आप मेरा तरीका समझ पा रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। एक बार फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। <clears throat> ये क्वेश्चन 2014 में आया है, 2014 का क्वेश्चन है। भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से सांविधिक आरक्षित आवश्यकताओं, इंग्लिश वर्ड भी देख लेते हैं। In the context of Indian economy which of the following is the purpose of statutory reserve requirements. Statutory reserve requirements यानी एसएलआर से संबंधित ये क्वेश्चन है, क्योंकि वो भी रिजर्व रिक्वायरमेंट से मैंने कहा था वीआरआर का हिस्सा है, वेरिएबल रिजर्व रेशियो का हिस्सा है। तो यहाँ पर एसएलआर से संबंधित बात हो रही है। अब चूंकि एसएलआर का टॉपिक है तो हम पहले एसएलआर को एक बार रिवाइज करें। तो मैंने अभी आपको मौद्रिक नीति की समीक्षा जो बताया था उसमें क्विक एक रिवीजन के समय मैंने एक परिभाषा बताई कि एसएलआर अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों को अपने एनडीटीएल का कुछ प्रतिशत हिस्सा सरकारी प्रतिभूतियों के रूप में या गोल्ड के रूप में या कैश रिजर्व करके रखना होता है अपने पास, यानी स्वयं के पास, और सीआरआर आरबीआई के पास, और ये एनडीटीएल का परसेंटेज है। अब देखिए आपकी एसएलआर यदि चेंज हो जाए, एसएलआर को यदि आरबीआई बढ़ा दे या एसएलआर को आरबीआई घटा दे तो इससे तरलता प्रभावित होती है, बिल्कुल ठीक। अगर एसएलआर को बढ़ा दिया जाए तो बाजार में तरलता कम होने लगेगी और कम कर दिया जाए तो तरलता बढ़ जाएगी।
एसएलआर क्यों रखा गया है? एसएलआर इसलिए रखा गया है कि बैंकों के पास जो धन है वो सुरक्षित रह सके। सुरक्षित का यहाँ पर तात्पर्य है कि केंद्रीय बैंक उनका नियमन कर सके, स्टैचुअरी लिक्विडिटी रेशियो। और इसके लिए आपको पता होगा बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 में प्रावधान किया गया, इसीलिए यहाँ पर स्टैचुअरी या सांविधिक शब्द का प्रयोग भी किया गया। अब हम उस टॉपिक को, उस क्वेश्चन को देख लेते हैं एक बार। क्वेश्चन में क्या क्या आ गया है। एसएलआर हमें दिमाग में आ गया, हमने विचार कर लिया और मुझे लगता है 20-30 सेकंड लगते हैं एसएलआर के बारे में सोचा आपने। अब इनको पढ़ें तो यहाँ पर चार कथन है, फिर नीचे कूट बना रखा है। एक एक करके हम कथन पढ़ते हैं। पहला, केंद्रीय बैंक को बैंकों द्वारा निर्मित की जा सकने वाली अग्रिम राशियों पर नियंत्रण करने की सक्षमता प्रदान करना। अगर यह हिंदी में थोड़ा भी आपको ऐसा लगता है कि सर भाषा क्लिष्ट है या डाउट लग रहा है, तुरंत उसका इंग्लिश पढ़ लें। To enable the central bank to control amount of advances the banks can create. Bank जो ग्राहकों को ऋण दे रहे हैं, बैंकों द्वारा जो ग्राहकों को ऋण दिया जा रहा है, उस ऋण की मात्रा पर नियंत्रण करने के लिए। अब देखिए कैसे आंसर आ रहा है। तो यहाँ पर <clears throat> अगर एसएलआर को आरबीआई बढ़ा देगा मौद्रिक नीति की समीक्षा के दौरान, तो आपने पढ़ा होगा कि बैंकों की साख सृजन क्षमता प्रभावित होगी। एसएलआर बढ़ाने का मतलब क्या है कि अब बैंकों को पहले की तुलना में ज़्यादा रिजर्व रखना पड़ेगा, तो बैंकों की जो साख सृजन क्षमता है वो घट जाएगी। सही है। साख सृजन शब्द का प्रयोग UPSC ने इस क्वेश्चन में नहीं किया, लेकिन भाषा वैसे ही मिलती जुलती आई है। लिखा है कि to enable the central bank to control the amount of advances, अग्रिम राशि हिंदी वर्ड यहाँ पे प्रयोग किया गया है। बैंक जो आगे लोगों को एडवांस देने वाले हैं, यानी ऋण देने वाले हैं, उसकी मात्रा को नियंत्रित करना, तो बिल्कुल ठीक है। एसएलआर को चेंज करने से उसकी मात्रा नियंत्रित होने लगेगी, सही है। तो पहला कथन बिल्कुल ठीक है। दूसरे में लिखा है बैंकों में जनता की जमा राशियों को सुरक्षित व तरल रखना। देखिए एसएलआर को पढ़ने से ऐसा लगता तो सही है कि जमा राशि जमा राशियों को सुरक्षित रखना, तरल वर्ड कुछ हद तक सही भी है क्योंकि वो गवर्नमेंट सिक्योरिटी में बैंक उसे रिजर्व करके रखते हैं। एसएलआर में बैंक सामान्यतः गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को प्रेफर करते हैं, लेकिन ये सुरक्षित रखना ये थोड़ा सा यहाँ पर मुश्किल वर्ड है। सुरक्षित के लिए तो बैंक बैंकों में जो हम लोग डिपॉजिट करते हैं तो आरबीआई ने डिपॉजिट इंश्योरेंस स्कीम है आरबीआई की, उसके तहत हमारा जो डिपॉजिट है उसकी इंश्योरेंस होती है, वो सुरक्षित रखने के लिए मेन काम आती है। यहाँ पर तरल शब्द तो ठीक था, लेकिन सुरक्षित शब्द ने इस सेंटेंस को गलत कर दिया, तो हम इस सेंटेंस को इस एसएलआर के संदर्भ में सही नहीं मान सकते, इसलिए यहाँ पर इस सेंटेंस को हम सही नहीं मानेंगे।
तीसरा कथन लिखा है कि व्यावसायिक बैंकों को अत्यधिक लाभ कमाने से रोकना, इसका इससे कोई कनेक्शन नहीं है। एसएलआर को बढ़ाना घटाना आरबीआई इसलिए चेंज नहीं करता है कि व्यावसायिक बैंकों के लाभ को कंट्रोल करे। आरबीआई तो चाहेगा कि व्यावसायिक बैंक लाभ कमाए, परंतु आरबीआई ये भी चाहता है कि व्यावसायिक बैंक जो ग्राहकों को ऋण दे रहे हैं या जो बाजार में तरलता आगे विस्तृत विस्तार कर रहे हैं तरलता का, वो इस प्रकार से हो कि अर्थव्यवस्था को भी लाभ हो। आरबीआई को व्यावसायिक बैंकों के लाभ से बिल्कुल आपत्ति नहीं है, वो लाभ के लिए ही काम करेंगे, इसमें तो कोई गलत बात नहीं। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। फिर चौथा लिखा है, बैंकों को दिन प्रतिदिन की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए पर्याप्त कोस्ट नकदी वॉल्ट कैश रखने को बाध्य करना। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। एसएलआर डे टू डे इस तरीके से नकदी बाध्य करने के लिए नहीं कहता। एसएलआर में तो गोल्ड, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज और कैश तीनों ऑप्शन होते हैं, तो यहाँ केवल नकदी की बात कर रहा है और इसको डे टू डे से इसका कोई कनेक्शन नहीं है। इस प्रकार आंसर क्या निकला, केवल और केवल एक स्टेटमेंट सही है। 2014 में ये क्वेश्चन आया हुआ है और यहाँ पर केवल एक इसका आंसर सही होगा। अब आप गौर करेंगे कि जब आप एसएलआर पढ़ते हैं, नोट्स में पढ़ा या आपने सेल्फ स्टडी की किसी बुक के माध्यम से, तो आप गौर करेंगे एसएलआर तो बहुत सरल सी परिभाषा लगती है, उसका क्वेश्चन देखा तो लगता है ये तो UPSC उस आसान भाषा को भी कितना जटिल करके पूछ सकता है और कन्फ्यूजन बढ़ जाता है। तो यहाँ पर केवल पहला स्टेटमेंट सही माना जाएगा। नेक्स्ट आगे बात करते हैं। <clears throat> एक क्वेश्चन लिखा है कि सीमांत स्थायी सुविधा दर, यानी ये एमएसएफ रेट की बात कर रहा है। एमएसएफ रेट इंग्लिश में भी लिखा होगा, the terms marginal standing facility rate, और तथा निवल मांग और सावधि सावधि देयताएं, एनडीटीएल की बात हो रही है, net demand and time liabilities. अब आगे पढ़ें पूरा क्वेश्चन। एमएसएफ रेट और एनडीटीएल पदबंध कभी-कभी समाचार में आते रहते हैं, उनका प्रयोग किसके संदर्भ में किया जाता है? अब आप सोचें किसके संदर्भ में है। तो एनडीटीएल हम कब कैलकुलेट करते हैं? जब हमें सीआरआर और एसएलआर को समझना है, <clears throat> हमें एमएसएफ रेट को समझना है, तो हमें पहले एनडीटीएल शब्द चाहिए। यानी वाणिज्यिक बैंक आरबीआई के पास जो कैश रिजर्व रखेंगे वो भी एनडीटीएल का परसेंटेज है, वाणिज्यिक बैंक जो एसएलआर रिजर्व करेंगे वो भी एनडीटीएल का परसेंटेज है, और फिर एमएसएफ रेट में भी जब गणना की जाती है तो वो भी एनडीटीएल का ही परसेंटेज कैलकुलेट किया जाता है। अर्थात हम जब एनडीटीएल पढ़ रहे हैं तो वाणिज्यिक बैंकों के संदर्भ में पढ़ रहे हैं कि वाणिज्यिक बैंक आरबीआई से जब लेन देन कर रहे हैं या आरबीआई के नियमों का पालन कर रहे हैं तो उसके लिए पहले एनडीटीएल कैलकुलेट किया जाता है। आप लोगों ने पढ़ा होगा NDTL net demand and time liabilities. इसके लिए पहले लायबिलिटी शब्द को समझना पड़ता है, फिर वाणिज्यिक बैंकों के कार्य, और उसके बाद फिर एनडीटीएल समझ में आ जाता है।
तो यहाँ पे देखें एनडीटीएल किससे संबंधित है। अब चार में से कोई एक ऑप्शन है। अब अब यहाँ पर एक दिमाग में आता है कि क्या एमएसएफ रेट को पहले क्विक रिवीजन कर लें। तो चार ऑप्शन को देख के लग रहा है इसमें एमएसएफ रेट बस ये पूछा है किससे संबंधित है, उस एमएसएफ रेट या एनडीटीएल की डिटेल नहीं पूछी है, तो इसलिए हम उसका डिटेल से अध्ययन नहीं करेंगे। क्या पूछा ऑप्शन देखें, और ऑप्शन देख के लगता है बहुत सरल है। किससे संबंधित है? बैंकिंग कार्य, संचार नेटवर्किंग, युद्ध कौशल या कृषि उत्पादों की पूर्ति एवं मांग। ये क्वेश्चन बहुत आसान है, मुझे लगता है इसमें हल करने लायक कुछ है ही नहीं। UPSC ने 2014 में पूछा, देखिए आप सिलेबस चेंज होने के बाद नए पैटर्न पर कभी-कभी कुछ क्वेश्चन आसान भी आ जाते हैं, तो ऐसा क्वेश्चन मुझे लगता है आपको बोनस मार्क्स दिला देता है। तो ये क्वेश्चन किससे संबंधित है? बैंकिंग कार्यों से। तो यहाँ पर सीधा सीधा आंसर है, ये बैंकिंग कार्यों का क्वेश्चन है। अब इसी क्वेश्चन को अगर और मुश्किल बनाना होता तो UPSC इसमें मौद्रिक नीति शब्द को जोड़ करके इस क्वेश्चन को और थोड़ा सा जटिल बना सकता था, लेकिन फिलहाल ये इजी क्वेश्चंस में काउंट होगा कि एमएसएफ रेट और एनडीटीएल बैंकिंग कार्यों से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। <clears throat> यहाँ लिखा है बैंक दर में वृद्धि सामान्यतः इस बात का संकेत है कि, अब यहाँ पर हम आगे स्टेटमेंट नहीं पढ़ेंगे क्योंकि बैंक दर में वृद्धि का मतलब पूछा है, तो एक बार पहले उसको रिकॉल कर लेते हैं। बैंक रेट या बैंक दर, मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में चार्ट में दिखाया था कि बैंक रेट आरबीआई की मौद्रिक नीति का मात्रात्मक उपकरण है, अर्थात आरबीआई बैंक रेट के माध्यम से मुद्रा की तरलता को नियंत्रित करता है। ये तो हम मौद्रिक नीति के उस चार्ट से ही देख चुके हैं। बैंक रेट वह रेट होती है जिस पर आरबीआई व्यापारिक बैंकों को दीर्घकालिक अवधि के लिए ऋण प्रदान करता है। दीर्घकालिक अवधि, लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए आरबीआई यहाँ पर लोन दे रहा है। इसे रीडिस्काउंट रेट भी कहते हैं या पुनर्कटौती ब्याज दर हिंदी में। अब वो कैसे होता है उसकी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, संक्षेप में यहाँ पर हम फोकस करेंगे। तो आरबीआई ऋण दे रहा है बैंक रेट पर व्यापारिक बैंकों को। अब आप सोचें यदि आरबीआई इस बैंक रेट को बढ़ा दे तो इसका मतलब है जैसी आरबीआई बैंक रेट को बढ़ाएगा, अर्थात आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को जो दीर्घकालिक अवधि के लिए ऋण दे रहा था, अब उसने ऋण पर ब्याज दर बढ़ा दी है। व्यापारिक बैंकों के लिए अब वो ऋण महंगा हो गया। तो जब व्यापारिक बैंकों के लिए ऋण महंगा हो जाएगा तो बाजार में तरलता पर असर पड़ेगा, तरलता घट जाएगी, या दूसरे शब्दों में व्यापारिक बैंकों की साख सृजन क्षमता कम हो जाएगी।
बाजार में वो कम ऋण दे पाएगा, और अगर दे पा रहा है तो वो भी फिर आगे अपनी ब्याज दर को बढ़ा देता है। तो ये हम समझ पाए कि बैंक रेट में वृद्धि का क्या एक परिणाम आएगा। हमने इसका संक्षेप में तुरंत अपने विचारों में ले आए। जैसे ही हमारे विचार में आ गया, अब हम एक बार फिर से क्वेश्चन पढ़ के देखें तो क्या लिखा है। बैंक दर में वृद्धि सामान्यतः किस बात का संकेत है? किस बात का संकेत है? पहला, ब्याज की बाजार दर के गिरने की संभावना है। बिल्कुल नहीं, बैंक दर में वृद्धि हुई है तो गिरने की संभावना तो नहीं। दूसरा, केंद्रीय बैंक अब वाणिज्यिक बैंकों को कर्जे नहीं दे रहा है, ऐसा तो नहीं है, गलत है। केंद्रीय बैंक सस्ती मुद्रा नीति का अनुसरण कर रहा है, बिल्कुल नहीं, क्योंकि ब्याज दर में वृद्धि की है। चौथा, केंद्रीय बैंक महंगी मुद्रा नीति, ये ठीक है। मैंने कहा था ना मौद्रिक नीति दो प्रकार की है, सस्ती मौद्रिक नीति, कठोर मौद्रिक नीति। तो यहाँ पर जब ब्याज दरों में वृद्धि की है, बैंक दर बढ़ा दिया, अर्थात टाइट मॉनेटरी पॉलिसी आरबीआई अपना रहा है, और उसका पर्पज है कि वो तरलता को कम करे, बैंकों की साख सृजन क्षमता को सीमित कर दे पहले की तुलना में। देखिए, कॉन्फिडेंटली जवाब देने के लिए टॉपिक की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। आपको ये पता होना चाहिए तीन क्यों नहीं है, इन तीनों को मैंने गलत क्यों कहा, इनका बैंक दर में वृद्धि से कोई कनेक्शन क्यों नहीं रहा, यहाँ सस्ती मौद्रिक नीति क्यों गलत है, क्योंकि सस्ती मौद्रिक नीति का मतलब तो होता है ब्याज दरों में कमी। अगर यहाँ इस क्वेश्चन में कमी शब्द लिखा होता तो हम कहते सस्ती मौद्रिक नीति, और चूंकि यहाँ पे वृद्धि लिखा है तो हम इसे कठोर मौद्रिक नीति का हिस्सा मांगेंगे। तो इस प्रकार कौन सी चीज़ गलत है, कौन सा कथन सही है, दोनों बातें जान पाएंगे तो आत्मविश्वास से आपका आंसर भरा हुआ होगा और आपको लगेगा कि अगर मैं 50 क्वेश्चन एग्जाम में अटैम्प्ट कर पाऊँ या 60 क्वेश्चन अटैम्प्ट कर पाऊँ तो मैक्सिमम क्वेश्चन उसमें से सही होंगे। क्वेश्चन 80-90 अटैम्प्ट करने से एग्जाम क्वालिफाई नहीं होता। क्वेश्चन की एक्यूरेसी कितनी है, जितनी एक्यूरेसी ज़्यादा है उतनी नेगेटिव मार्किंग कम होगी, उतना ही आपको कम टाइम में हल कर पाएंगे। दो घंटे पूरे जो मिलते हैं उसमें ऐसा नहीं है कि आपको पूरे 100 क्वेश्चन हल करने होते हैं, 60 क्वेश्चंस के आसपास Prelims क्वालिफाई आराम से हो जाता है। तो उतना हल करने के लिए आपके पास पर्याप्त समय रहता है, लेकिन क्वेश्चन को बार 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 पढ़ना पड़ जाता है गलत मेथड से हल करने की वजह से, इसीलिए टाइम कम हो जाता है। तो टाइम मैनेजमेंट का भी यहाँ से एक अच्छा तरीका मुझे लगता है कि निकल पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं एक बार हम। <clears throat> अब देखिए यहाँ पर तीन कथन, चार कथन दिए हैं, फिर नीचे ऑप्शन। हम पहले इसको पढ़ेंगे। निम्नलिखित उपायों में से किसके या किन के परिणाम स्वरूप अर्थव्यवस्था में मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि होगी? मनी सप्लाई कैसे बढ़ता है?
अर्थव्यवस्था में मुद्रा आपूर्ति कैसे बढ़ेगी। फिर इंग्लिश में भी इधर स्टेटमेंट लिखें। अब यहाँ पे जो तीन चार स्टेटमेंट लिखें उनको जानने से पहले हम अपने दिमाग में पहले रिवीजन एक बार कर लेते हैं कि मुद्रा आपूर्ति कैसे बढ़ती है। तो ये देखें, मौद्रिक नीति में कुछ परिवर्तन करने होंगे आरबीआई को कि मुद्रा आपूर्ति बढ़ पाए, सही है। मैंने कहा था कि मौद्रिक नीति के माध्यम से आरबीआई मुद्रा की तरलता या मुद्रा की आपूर्ति को नियंत्रित कर लेता है। कैसे करता होगा? अगर मौद्रिक नीति के माध्यम से मुद्रा आपूर्ति बढ़ानी है तो क्या किया जाए? रेपो रेट को कम कर दिया जाए या फिर रिवर्स रेपो रेट को, इसको भी कम कर दिया जाए। सीआरआर को घटा दें ताकि कैश रिजर्व कम करना पड़े, या एसएलआर को कम कर दें ताकि रिजर्व बैंकों को अपने पास भी कम करना पड़े। ओपन मार्केट ऑपरेशन, इसको एक बार जान लेते हैं। ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या था? आरबीआई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को सेल परचेज करता है, सरकारी प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय। यदि आरबीआई सरकारी प्रतिभूतियों को खरीद रहा है, मान लो बैंकों से खरीद रहा है, मैं मान रहा हूं बैंकों से, यदि आरबीआई बैंकों से खरीदेगा तो फिर आरबीआई भुगतान करेगा बैंकों को, अर्थात बैंकों के पास तरलता बढ़ जाएगी या मुद्रा आपूर्ति बढ़ जाएगी। और यदि उसका उल्टा करे, आरबीआई प्रतिभूतियां बेच दे बैंकों को, तो अब की बार बैंक भुगतान करेंगे आरबीआई को, बैंक पेमेंट करेंगे। और अगर बैंक पेमेंट करेंगे तो फिर बैंकों के पास मनी सप्लाई कम हो जाएगी। आरबीआई द्वारा ओपन मार्केट में सरकारी प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय किया जाता है। यदि आरबीआई क्रय करेगा तो मुद्रा आपूर्ति बढ़ गई, यदि आरबीआई विक्रय करेगा तो मुद्रा आपूर्ति कम हो गई। हमें जानना था कि मुद्रा आपूर्ति बढ़ेगी कब, तो आरबीआई प्रतिभूतियों का क्रय करेगा तो बढ़ेगी। नेक्स्ट, <clears throat> और मुद्रा आपूर्ति कैसे बढ़ सकती है? बैंक रेट को कम कर दें तो भी मुद्रा आपूर्ति बढ़ जाएगी, एमएसएफ रेट को भी कम कर दें तो मुद्रा आपूर्ति बढ़ जाएगी। हमने मात्रात्मक उपकरणों में से ही जान लिए। अब हम एक बार क्वेश्चन को देखते हैं कि इनमें से कौन कौन से कथन हमारे पूरे हो जाते हैं। तो हम एक बार उस क्वेश्चन को देखें। क्वेश्चन जो पूछा गया था, देखें यहाँ लिखा है मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि कैसे होगी। अब पढ़ना शुरू करेंगे तो मुझे लगता है पहले से बेटर आंसर आएगा, कंफ्यूजन कम। पहला स्टेटमेंट, केंद्रीय बैंक द्वारा लोगों से सरकारी प्रतिभूतियों का क्रय। अब बताइए क्रय ठीक है, यहाँ पर आरबीआई प्रतिभूतियां खरीद रहा है, बैंकों से या पब्लिक से प्रतिभूतियां खरीद रहा है, आरबीआई खरीद रहा है मतलब तरलता बढ़ेगी, बिल्कुल ठीक है पहला वाला कथन। दूसरा, लोगों द्वारा वाणिज्यिक बैंकों में जमा की गई करेंसी।
लोग अगर वाणिज्यिक बैंक में जमा करेंगे इससे मुद्रा आपूर्ति नहीं बढ़ेगी, क्योंकि आप लोगों ने पढ़ा होगा मुद्रा आपूर्ति की परिभाषा में कि जनता के पास एक निश्चित समय बिंदु पर मुद्रा का कुल स्टॉक, और जनता शब्द में आरबीआई और सरकार शामिल नहीं होता है। तो जो लोगों के पास करेंसी है वो अगर बैंक में भी आ जाए तो कोई फर्क थोड़ी पड़ा, उससे मुद्रा आपूर्ति तुरंत प्रभाव से नहीं बढ़ेगी जब तक बैंक उसका आगे साख सृजन में प्रयोग ना करे। तो यहाँ पे ये स्टेटमेंट सही नहीं है। तीसरा देखें, सरकार द्वारा केंद्रीय बैंक से लिया गया ऋण, सरकार ने आरबीआई से ऋण ले लिया। अब आप देखें सरकार आरबीआई से ऋण क्यों लेती है? सिंपल सा आंसर, सरकार को अपने व्यय पूरे करने होते हैं, अपनी योजनाएं, कल्याणकारी योजनाओं का क्रियान्वयन करना होता है, या दूसरे शब्दों में कह सकते हो सरकार को घाटा हो गया होगा। तो सरकार ने अगर आरबीआई से ऋण ले लिया, केंद्रीय बैंक से ऋण ले लिया, फिर तो सरकार लोक कल्याणकारी योजनाओं में खर्च करेगी, जिससे फिर तरलता या मुद्रा आपूर्ति बढ़ जाएगी। तो ये तीसरा ऑप्शन मुद्रा आपूर्ति को बढ़ा देगा। चौथे में लिखा है केंद्रीय बैंक द्वारा लोगों को सरकारी प्रतिभूतियों का विक्रय, ये तो गलत है, क्योंकि सरकारी प्रतिभूतियों के क्रय से बढ़ती है मुद्रा आपूर्ति, विक्रय से तो कम हो जाती है। अभी मैंने ओएमओ दिखाया था आप लोगों को, ओपन मार्केट ऑपरेशन में विक्रय करेंगे तब तो तरलता या मुद्रा आपूर्ति कम हो जाएगी। तो चौथा स्टेटमेंट ये गलत है। तो हमारे हिसाब से आंसर होना चाहिए एक और तीन। अब हम ढूंढेंगे एक और तीन कहीं है, तो देखें ये सी ऑप्शन में एक और तीन लिखा हुआ है। तो ये 2012 में UPSC ने क्वेश्चन पूछा हुआ है। क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं है, क्वेश्चन पूछने का तरीका UPSC डिफिकल्ट कर देता है, और उसमें भी वो इतने सारे स्टेटमेंट और ऐसी भाषा का प्रयोग करता है, हमें लगता है ये तो बहुत मुश्किल सा क्वेश्चन पूछ लिया है। अगर हम टॉपिक का हल्का सा दिमाग में रिवीजन कर लें और एक एक कथन को पढ़ के उस टॉपिक से जोड़ें, जब तक आपने एक कथन को उस टॉपिक से लिंक नहीं कर लिया तब तक दूसरा ना पढ़े तो क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं है। गलती क्या होती है, वो नर्वसनेस कह लीजिए या वो एग्जाम का प्रेशर कह लीजिए कि एक स्टेटमेंट पढ़ा, उसको उससे लिंक करने के बजाय इंडिविजुअल स्टेटमेंट पढ़ा, फिर दूसरा स्टेटमेंट भी फिर इंडिविजुअल पढ़ा, तो लगता है कि पता नहीं क्या कहना चाह रहे हैं ये एग्जाम वाले, ये UPSC पूछना क्या चाह रहा है। पहला स्टेटमेंट पढ़िए, उन विचारों से कनेक्ट करिए जो आपने अपने दिमाग में सोचे, आपको जवाब मिल जाएगा सही था कि गलत। पहला स्टेटमेंट क्या था, केंद्रीय बैंक द्वारा लोगों से सरकारी प्रतिभूतियों का क्रय, और हमने अपने दिमाग में क्या लाए थे कि ओपन मार्केट ऑपरेशन में अगर खरीदेगा प्रतिभूति केंद्रीय बैंक तो तरलता बढ़ती है, तो पहला स्टेटमेंट ठीक है। अब हम तीन स्टेटमेंट अलग अलग पढ़ेंगे तो मुझे लगता है जवाब आना आसान रहेगा, कम से कम कंफ्यूजन के चांस रहेंगे। मैं ये नहीं कहूँगा कि आप शायद हंड्रेड परसेंट कन्फ्यूजन दूर कर पाएँ, हो सकता है दो पाँच दस परसेंट कन्फ्यूजन रह जाए, लेकिन जो पुरानी विधि है क्वेश्चन हल करने की उससे ज़्यादा बेटर होगा कि आप इस प्रकार से क्वेश्चन हल करें, तो उसका आंसर सही मिलता है। और जो मैं कह रहा हूँ बार बार कि उससे यूनिक आंसर जो इसका है वही प्राप्त हम कर पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को एक बार देखते हैं।
<clears throat> भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में खुला बाजार प्रचालन यानी इंग्लिश में ओपन मार्केट ऑपरेशंस किसे निर्दिष्ट करता है? अब हमने अभी अभी ओपन मार्केट ऑपरेशंस को पढ़ा था। क्या था? आरबीआई खुले बाजार में प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय करेगा। क्रय करेगा तो तरलता कम, सॉरी क्रय करेगा तो तरलता बढ़ जाएगी और विक्रय करेगा तो तरलता कम हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या पूछा? ओपन मार्केट ऑपरेशन किसे निर्दिष्ट करता है? पहला स्टेटमेंट, अनुसूचित बैंकों द्वारा आरबीआई से ऋण लेना। इसमें ऋण लेने से कोई संबंध नहीं है, यहाँ तो प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय हो रहा है। वाणिज्यिक बैंकों द्वारा उद्योग और व्यापार क्षेत्रों को ऋण देना, ये भी गलत है, इसका कोई संबंध नहीं है। आरबीआई द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों का क्रय और विक्रय, बिल्कुल ठीक है। अब चौथा स्टेटमेंट पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। तो हमने क्या किया, ओएमओ को दिमाग में लाए कि सरकारी प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय, क्रय से तरलता बढ़ रही है, विक्रय से तरलता कम हो रही है, इतना सोचा और स्टेटमेंट पढ़ना शुरू किया, हमारा आंसर आ गया। तो पहला क्यों गलत है, दूसरा क्यों गलत है, ये भी पता हो कि पहला तो आरबीआई द्वारा आरबीआई से ऋण ले रहे हैं, तो ऋण तो लेते हैं वो रेपो रेट के माध्यम से या बैंक रेट के माध्यम से। ओपन मार्केट ऑपरेशन का ऋण लेने से कोई संबंध नहीं होता है। तो मैं फिर से कहूँगा बार बार, हर क्वेश्चन में आप देख रहे होंगे मैं एक ही बात ज़्यादा रिवाइज कर रहा हूँ, जो कि इस पूरे प्रोग्राम का क्रक्स भी है कि आप अपने क्वेश्चन हल करने के मेथड को ठीक करें, कंटेंट की कमी नहीं। आपने जहाँ से भी पढ़ाई की है, मैं मान के चलता हूँ कि आपने अच्छा कंटेंट ही पढ़ा और बाज़ार में किताबों की और नोट्स की कमी नहीं है <clears throat> लेकिन उसको जब हल करते हैं, प्रश्नों पर अप्लाई करते हैं, तो उस तरीके को धीरे धीरे अभ्यास में लाना होगा। यहाँ लिखा है कौन सी पारिभाषिक शब्दावली उस क्रियाविधि को इंगित करती है जिसके माध्यम से वाणिज्यिक बैंक सरकार को उधार देता है। ये अच्छा क्वेश्चन है, 2010 में पूछा यद्यपि, लेकिन क्वेश्चन बहुत अच्छा है। वाणिज्यिक बैंक सरकार को उधार देता है। अब आप देखेंगे कि मौद्रिक नीति जो हमने पढ़ी हुई है, मौद्रिक नीति में रेपो रेट में आरबीआई उधार दे रहा है <clears throat> वाणिज्यिक बैंकों को, रिवर्स रेपो रेट में उल्टा चल रहा है, आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों से अवशोषित कर रहा है तरलता। सीआरआर और एसएलआर में, सीआरआर में तो उधार देने की कोई बात ही नहीं, रिजर्व करना अनिवार्य है आरबीआई के पास। एसएलआर में भी रिजर्व ही करना है स्वयं के पास बैंकों को। तो फिर उधार देने वाला स्टेटमेंट बैंक रेट भी नहीं है, क्योंकि बैंक रेट में भी आरबीआई उधार दे रहा है वाणिज्यिक बैंकों को दीर्घ दीर्घ अवधि के लिए, और एमएसएफ रेट में भी आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को आपातकालीन परिस्थिति को हल करने के लिए या तरलता समस्या को दूर करने के लिए उन्होंने एक सुविधा बनाई है। तो इनमें से कोई भी ऐसा नाम तो अभी तक नहीं मिला कि वाणिज्यिक बैंक सरकार को उधार दे। लेकिन अभी आप ऑप्शन देखेंगे तो आपको लगेगा सर ऑप्शन में तो यही सब थे, तो इन्हीं में से कोई आंसर होना चाहिए।
अब हम एक बार एसएलआर को फिर से समझ लेते हैं। देखिए, स्टैचुरी लिक्विडिटी रेशियो में वाणिज्यिक बैंकों को एनडीटीएल या net demand and time liabilities का कुछ प्रतिशत हिस्सा स्वयं के पास रिजर्व करके रखना है बैंकों को। ये जो स्वयं के पास रिजर्व करना है, या या तो ये कैश हो सकता है या फिर गोल्ड और या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, सरकारी प्रतिभूतियां। कैश रिजर्व बैंक नहीं रखना चाहेंगे क्योंकि कैश की वैल्यू घट जाएगी, गोल्ड में रिस्क ज़्यादा है। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज एक सेफ इंस्ट्रूमेंट है इन्वेस्टमेंट के लिए क्योंकि इसमें रिस्क जीरो है। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में उनको एक निश्चित ब्याज मिलेगा, ये अनिवार्य है, जो भी ब्याज निर्धारित किया जाएगा। और उस गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में हम देखेंगे कि बैंक अपने एसएलआर की इस रिक्वायरमेंट, मान लेते हैं ये 20% है एग्जाम्पल, तो 20% की इस रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए वो 20% के बराबर धनराशि की गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीद लेते हैं। सिक्योरिटीज खरीद ली, अमाउंट इन्वेस्ट कर दिया, और ये सिक्योरिटी की खरीद बिक्री का काम आरबीआई कर रहा है सरकार के प्रतिनिधि के रूप में। तो बैंकों ने एसएलआर के नियमों का पालन करने के लिए 20% के बराबर धनराशि गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीद ली। तो आप ये देखिए, गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीदने का मतलब ये धनराशि आरबीआई के माध्यम से सरकार के पास पहुंच गई। भाई नाम से पता चल रहा है गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, कौन जारी करेगा? भारत सरकार। तो ये इतनी धनराशि भारत सरकार के पास पहुंच गई, तो एक प्रकार से सरकार ने वाणिज्यिक बैंकों से एक निश्चित समय के लिए पैसा उधार ले लिया है। क्योंकि सिक्योरिटी की परिभाषा कही जाती है कि वे दस्तावेज जिनके माध्यम से बाजार से धन एकत्रित या पूंजी एकत्रित की जाती है। तो सरकार ने पूंजी एकत्रित कर ली गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के माध्यम से, और बाद में एक निश्चित ब्याज दर के अनुसार पैसा वापस बैंकों को मिल जाएगा। तो एसएलआर में परिभाषा अगर पढ़ते हैं हम किताबों में या नोट्स में तो ये लिखवाई जाती है, ये पढ़ाई जाती है, लेकिन हम उसी को अगर और गहराई में देखें तो ये पैसा सरकार के पास चला गया और सरकार ने एक प्रकार से कहें कि वाणिज्यिक बैंकों से ऋण ले लिया है एक निश्चित पूर्व निर्धारित ब्याज दर पर। अब हम वापस उस क्वेश्चन को देखें तो क्वेश्चन आसान लगेगा हमें। क्वेश्चन को पढ़ के देख लेते हैं एक बार हम। देखें, ये क्वेश्चन था कि कौन सी पारिभाषिक शब्दावली उस क्रियाविधि को इंगित करती है जिसके माध्यम से वाणिज्यिक बैंक सरकार को उधार देता है। पहला सीआरआर, ये सीसीआर यहाँ पे लिखा है, ये सीआरआर होना चाहिए। हालांकि इंग्लिश में भी कैश क्रेडिट रेशियो है तो UPSC ने सीसीआर ही लिखा है, तो सीसीआर तो ऐसा कोई वर्ड यहाँ पे निकल नहीं रहा है, तो ये गलत हो गया। दूसरा ऋण सेवा दायित्व, डेट सर्विसेज ऑब्लिगेशन, ये भी कोई से रिलेशन नहीं बन रहा है। तीसरा तरलता समायोजन सुविधा या एलएएफ, अब मैंने अभी बताया था कि एल ए एफ में रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट है, तो रेपो रेट पर तो आरबीआई उधार दे रहा है और रिवर्स रेपो रेट पर अवशोषित कर ले रहा है, तो सरकार का वाणिज्यिक बैंक से कोई कनेक्शन ही नहीं बना। और चौथा ऑप्शन देखें आप एस एल आर, तो एस एल आर यहाँ पर सही है। अब यदि आपने एस एल आर को उस तरीके से नहीं पढ़ा है तो ये क्वेश्चन हल नहीं हो सकता। तो एस एल आर पढ़ते समय ये भी देख लें कि एस एल आर के द्वारा इनडायरेक्टली पैसा वाणिज्यिक बैंकों का धन सरकार के पास पहुंच गया। तो ये क्वेश्चन 2010 में आया हुआ था। तो मेरे ख्याल से आप समझ पा रहे होंगे कौन सा आंसर कैसे अटेम्प्ट करना है आपको क्वेश्चन को। और एक क्वेश्चन को देखते हैं। जब भारतीय रिजर्व बैंक नकदी रिजर्व अनुपात यानी सीआरआर में वृद्धि की घोषणा करता है तो इसका तात्पर्य। अब ये क्वेश्चन आसान है कि सीआरआर को बढ़ा दिया तो क्या क्या मीनिंग आपके दिमाग में आ रहा है। ऑप्शन पढ़ने से पहले ध्यान रखें, मैंने कहा ना ऑप्शन नहीं पढ़ना है। सीआरआर बढ़ने का मतलब है बैंक अब ज़्यादा कैश रिजर्व करेंगे, किसके पास? आरबीआई के पास। अर्थात बैंकों की साख सृजन क्षमता कम हो जाएगी, बाजार में तरलता घटेगी। हो सकता है बैंक अपनी लोन जो देने वाली ब्याज दर है उनको बढ़ा दें। बैंक ऐसा कर सकते हैं कि उनके पास अब कम पूंजी बची है, उनको ज़्यादा कैश रिजर्व करना पड़ रहा है और परिणाम स्वरूप फिर अर्थव्यवस्था पर भी कुछ प्रभाव पड़ सकते हैं। अब हम ऑप्शन देख लेते हैं। इतना दिमाग में विचार लाए, 10-20 सेकंड लगे। अब ऑप्शन पढ़ेंगे, चार में से कोई एक सही देना है तो जवाब आ जाएगा। पहला, वाणिज्यिक बैंकों के पास उधार देने के लिए कम मुद्रा होगी। बताइए सही है स्टेटमेंट? सही है। दूसरा स्टेटमेंट देखें, भारतीय रिजर्व बैंक के पास उधार देने के लिए कम मुद्रा होगी। नहीं, इसका इससे कोई कनेक्शन नहीं। भारतीय रिजर्व बैंक के पास तो ज़्यादा कैश रिजर्व होगा। तीसरा, केंद्र सरकार के पास उधार देने के लिए, केंद्र सरकार बीच में कहाँ से आई? ये तो सीआरआर की बात कर रहा है। सीआरआर तो मौद्रिक नीति का हिस्सा है, आरबीआई और वाणिज्यिक बैंकों के बीच की बात हो रही है, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पे कोई इसका कंसर्न नहीं। चौथा, वाणिज्यिक बैंकों के पास उधार देने के लिए अपेक्षाकृत अधिक मुद्रा होगी। अधिक हो ही नहीं सकती क्योंकि सीआरआर को बढ़ाया गया है। सीआरआर बढ़ाएंगे तो कम मुद्रा होगी वाणिज्यिक बैंकों के पास। तो पहला वाला स्टेटमेंट एकदम ठीक है। तो मैंने क्या किया क्वेश्चन को हल करने के लिए, ऑप्शन पढ़ने ही नहीं, मैंने अपने आप पर कंट्रोल किया कि ऑप्शन नहीं देखने मुझे। सामान्यतः हमारा ध्यान जाता है ऑप्शन पर, मैं मान सकता हूँ वो मानवीय रिएक्शन है एक प्रकार का। क्वेश्चन देखा तो तुरंत नीचे ऑप्शन दिखते हैं, दिखते जरूर है, लेकिन मुझे पता तो लगा कि चार ऑप्शन दिए, मैंने उनके कथनों को डिटेल से पढ़ा नहीं, सोचा नहीं, उस पर विचार नहीं किया तब तक जब तक मैंने उस टॉपिक को हल्का सा दिमाग में रिवाइज नहीं कर लिया। मुश्किल तो है अपने आप पर नियंत्रण करना कि ये इनमें कन्फ्यूजन में ना फंसे, लेकिन अगर आप ये मान के करेंगे कि इससे आपके एक्यूरेसी बढ़ती है तो ये आसानी से कर पाएंगे, अभ्यास से हो पाएगा। और एक प्रश्न को देखते हैं।
भारतीय रिजर्व बैंक अर्थव्यवस्था में मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करने के लिए, मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करने के लिए कौन कौन से उपकरणों का प्रयोग करता है? अब बताइए, मुद्रा आपूर्ति नियंत्रित करने का मतलब है कि मौद्रिक नीति में कौन कौन से उपकरण है। तो हमने अभी मौद्रिक नीति का चार्ट कई बार देखा आज। मौद्रिक नीति के चार्ट में हम लोग एक बार फिर से देख लेते हैं। मात्रात्मक उपकरण, चयनात्मक, लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी जिसमें repo, reverse repo, CRR, SLR, open market, इधर भी कुछ उपकरण है, नैतिक दबाव, मार्जिन सीमा निर्धारण, ये सारे उपकरणों का प्रयोग करता है। अब ऑप्शन में क्या लिखें उनमें से हम देख देख करके उसको आंसर को बताते जाएंगे। और ये अभ्यास प्रश्न है, ये एग्जाम में नहीं आया, हमने अभ्यास प्रश्न के नाम से लिया है ताकि कुछ आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हल कर लिए तो उनके आधार पर इसको भी समझें। तो देखें, सीआरआर का प्रयोग करता है, हाँ कर सकता है। ओपन मार्केट ऑप्शन का प्रयोग कर सकता है। मोरल शोषण या नैतिक दबाव या नैतिक प्रत्यानयन, इसका भी प्रयोग कर सकता है। और बैंक रेट, तो चारों का प्रयोग कर सकता है वो। तीन इनमें से मात्रात्मक उपकरण है और मोरल शोषण ये चयनात्मक उपकरण है। तो आंसर एक दो तीन चार, चारों इसमें सही है। अब मैंने जल्दी ये जवाब कैसे दे दिया, क्योंकि मेरे दिमाग में मौद्रिक नीति का एक चार्ट था। और चूंकि मैं फिर से कह रहा हूँ, एग्जाम देने से पहले नो डाउट आप अच्छे से रिवीजन करके जाते हैं, तो दिमाग में एक पिक्चर या एक चार्ट रहता है कि हाँ मौद्रिक नीति इस प्रकार से हमने पढ़ी हुई है। और इसीलिए तो कहते हैं कि जब आप एग्ज़ाम पूरा आप सिलेबस पढ़ लें तो उसका एक समरी तैयार कर लेनी चाहिए। सिनॉप्सिस या समरी तैयार करने का फ़ायदा अब आपको समझ आ रहा होगा। वो चार्ट या सिनॉप्सिस दिमाग में रहा, उससे मैंने पूरा क्वेश्चन हल कर लिया। एक और क्वेश्चन समझ लेते हैं। <clears throat> वैधानिक तरलता अनुपात यानी एसएलआर के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब हमें एसएलआर पता था, एसएलआर क्या है, कौन रिजर्व करता है, अभी हमने बहुत सारा उसके बारे में सुना पढ़ा, तो सीधा आप कथन पढ़ लेते हैं क्योंकि हमारे दिमाग में एसएलआर की पिक्चर है। पहला, बढ़ता हुआ एसएलआर बैंकिंग प्रणाली से तरलता को कम करता है। बताइए, अब दूसरा कथन नहीं पढ़ रहा हूं मैं जब तक मैं पहला क्लियर ना कर लूं। एसएलआर बढ़ाएंगे, बढ़ता हुआ एसएलआर कौन बढ़ाएगा? आरबीआई। और एसएलआर बढ़ेगा मतलब बैंकों की साख सर्जन क्षमता कम, अर्थात बाजार में तरलता कम, तो ठीक है, पहला स्टेटमेंट। दूसरा लिख रहा है एसएलआर को केवल सरकारी प्रतिभूतियों या ट्रेजरी बिल के रूप में रखा जा सकता है। केवल, तो केवल वर्ड यहाँ पर गलत है। ऐसा नहीं है कि केवल उसी रूप में रखा जा सकता है। आरबीआई के दिशा निर्देशों के अनुसार वो गोल्ड या कैश में भी रिजर्व किया जा सकता है। तो ये दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो गया, तो ऑप्शन केवल एक।
तो आप देख पा रहे होंगे क्वेश्चन हल करने का तरीका मैंने कौन सा अपनाया, किस तरीके से हम लोग Economy के क्वेश्चंस को हल कर पाएंगे। पूरा जो कि एक टेक्निकल सब्जेक्ट है, इस टेक्निकल सब्जेक्ट में क्वेश्चन आप बेटर तरीके से हल करें, कॉन्फिडेंस बढ़ा रहे। ये भी आपको समझ आता होगा कि ये केवल तथ्यों पर आधारित विषय नहीं है। ऐसा नहीं कि हम केवल जीडीपी के आंकड़े याद कर लें या रेपो रेट की परसेंटेज, उसका एग्जाम में कोई रोल नहीं आता है। कभी UPSC ने नहीं पूछा है कि रेपो रेट कितने परसेंट चल रही है, बल्कि वो तो कॉन्सेप्ट पूछ रहा है। तो मेरे ख्याल से आप कॉन्सेप्ट को पढ़ें, रिवीजन करें घर पे, फिर क्वेश्चन हल करने का एक सही तरीका अपनाएं। हो सकता है आपको इससे अच्छा तरीका कोई लग रहा हो, उसका भी इसमें शामिल कर लें उसे भी, क्योंकि अल्टीमेट उद्देश्य है आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो और रिजल्ट सुधरे। तो बेटर से बेटर तरीका अपनाएं। एलिमिनेशन प्रोसेस या किसी भी प्रकार का कोई तुक्का लगाने का तरीका तब तक प्रयोग ना करें जब तक आपको उस टॉपिक की बिल्कुल नॉलेज ना हो, क्योंकि मैं ये मानता हूँ फिर तो आप रिस्क ले रहे हैं, फिर तो आप खुद ही नेगेटिव मार्किंग की तरफ बढ़ रहे हैं। तो ऐसा तरीका अपनाने की सलाह मैं बिल्कुल नहीं दूंगा। और एक और बात कि यदि आप किसी प्रकार का तुक्का लगाना या कोई आंसर ढूंढने की विधि सीख जाते हैं तो फिर आप कंटेंट पढ़ने पर विश्वास नहीं रखेंगे, कंटेंट पढ़ने पर आपका ज़्यादा मन नहीं लगेगा। आपको लगे अरे मैं मेरे पास तो विधि है, मैं तो आंसर ढूंढ लेता हूँ। हो सकता है आप Prelims क्वालिफाई कर भी जाएं, लेकिन मेंस में बहुत दिक्कत आएगी, कठिनाई आएगी, क्योंकि जब कंटेंट की नॉलेज ही नहीं थी तो मेंस में तो आपको लिखना है और इंटरव्यू में तो फिर सामने बोलना है, और ज़्यादा मुश्किलें आने लगेंगी। इसीलिए कोई शॉर्टकट नहीं है आपकी सफलता का, आपको पढ़ना तो पड़ेगा, हाँ उसको स्मार्ट तरीके से, बेटर तरीके से आप उसको अप्लाई कर सकते हैं, क्रियान्वयन उसका और बेहतर कर सकते हैं। आज हमने मुद्रा एवं बैंकिंग टॉपिक की शुरुआत की। आज आपने देखा होगा मैंने अधिकांश क्वेश्चन मौद्रिक नीति से संबंधित लिए। ऐसे ही आगे आने वाले वीडियोस में हम मुद्रा एवं बैंकिंग से संबंधित और प्रश्नों पर हल करेंगे और लगभग 50 क्वेश्चंस को हम सॉल्व कर लेंगे। तो मेरा मानना है यदि आप सारे क्वेश्चंस को हल करते हैं, उनको देखते हैं, एक तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आप साथ साथ रिवाइज करते जा रहे हैं वीडियो के माध्यम से, टॉपिक भी क्विक रिवीजन होता जा रहा है, और आपकी एक जो पढ़ाई का नियमित क्रम होना चाहिए, जो रेगुलरिटी होनी चाहिए, जो हम कहते हैं कि एक कंसिस्टेंसी होनी चाहिए UPSC की तैयारी में, वो भी इस प्रोग्राम के माध्यम से बन पाएगी। तो और अधिक जानकारी के लिए आप Sanskriti IAS की एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और उस पर दिए गए जो फ़ोन नंबर है वहाँ पे आप फ़ोन करके इंक्वायरी कर सकते हैं कि क्या इस प्रोग्राम के बारे में और विस्तृत जानकारी है। लेकिन जो मेरा उद्देश्य है मुख्य, वो ये कि आप Prelims के क्वेश्चंस को बेटर तरीके से हल करना सीख जाएं, हम हम आपकी उस सफलता में कुछ सहायता कर कर सकें, यही हमारी कामनाएं हैं।
तो आप सभी स्वस्थ रहें, सरकार के दिशा निर्देशों का पालन करें। और आपको पता चल गया होगा कि प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि मास्क लगाना अनिवार्य है। किसी दूसरे देश के प्रधानमंत्री पर भी जुर्माना लग चुका है। तो भारत में भी अब फ़ाइन लगाना और जो मास्क ना पहनना, इस पर और कठोर कठोर नियमों का पालन आपको करना होगा और ज़रूरी भी है क्योंकि वो हम सभी के स्वास्थ्य से संबंधित है। तो आशा करता हूँ आप सभी इस पर ध्यान देंगे, स्वस्थ रहिए और अपनी पढ़ाई को नियमित रूप से जारी रखें। धन्यवाद।